हे गाइज, मैं डी के, आप सही का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइज, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यूपी बोर्ड परीक्षा कब से शुरू होंगी। तो आप यहां पर ऊपर देख पा रहे होंगे, पंचायत चुनाव के बाद होगी यूपी बोर्ड परीक्षा, 14 जनवरी को बैठक में होगा फैसला। आप यहां पर देख सकते हैं ऊपर। इसके बाद बोर्ड परीक्षा के लिए पंचायत चुनाव का इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि कई ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों का इस्तेमाल चुनाव में मतदान केंद्र की तरह होना है। चुनाव में शिक्षकों की भी ड्यूटी लगाई जाएगी। ऐसे में पंचायत चुनाव के बाद ही परीक्षा हो सकती है। आप यहाँ पर वो भी देख सकते हैं, ये जो न्यूज़ आ रही है। इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव के बाद यूपी बोर्ड परीक्षाएं होने की बात कही जा रही है। यहाँ पर लखनऊ उत्तर प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा परिषद यूपी बोर्ड की हाई स्कूल और इंटर बोर्ड परीक्षा 2021 का आयोजन को लेकर 14 जनवरी को अहम बैठक होने जा रही है। इस बैठक में अध्यक्षता प्रदेश के deputy CM doctor Dinesh Sharma करेंगे। माना जा रहा है कि पंचायत चुनाव के बाद बोर्ड परीक्षाओं की तारीख को लेकर इसमें चर्चा होगी। जानकारी के अनुसार बोर्ड परीक्षा के लिए पंचायत चुनाव के प्रस्तावित कार्यक्रम का इंतजार किया जा रहा है। कारण यह है कि कई ग्रामीण क्षेत्र के स्कूलों का इस्तेमाल पंचायत चुनाव में मतदान केंद्र की तरह होना है। यही नहीं, टीचरों के भी इन चुनाव में ड्यूटी लगाई जाएगी। ऐसे में पंचायत चुनाव के बाद ही परीक्षा हो सकती है। बता दें, यूपी बोर्ड में 10 और 12वीं परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि बढ़ाकर 5 जनवरी 2021 तक कर दी गई है। इस बार की बोर्ड परीक्षाओं में राज्य के कुल 27,832 स्कूलों में से 22,172 स्कूलों का चयन किया गया है। तो ऐसे ही खबर पाने के लिए हमारे चैनल को विजिट कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।